सुप्रभात दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। हम भी अपने परिवार के साथ में बहुत अच्छे हैं। तो मैं सुबह उठी थी 6 बजे और आज है संडे, छुट्टी का दिन है, बच्चे अभी सो ही रहे हैं। तो मैं थोड़ी देर छत पे गई थी। सुबह तो अच्छा हो रखा था मौसम, हवा अच्छी चल रही थी, लेकिन अब तो जो है धूप आ गई है। अब धूप आ गई है। सुबह बहुत अच्छा मौसम हो रखा था। और आके अब मैंने अपना काम शुरू कर दिया है। तो पहले काम करूंगी, उसके बाद में नहाऊंगी, तब पूजा वूजा करूंगी। ये मेरा राधे भी उठ गया है, ये खा रहा है अपना खाना। और मैंने कपड़े डाल दिए मशीन में धोने के लिए, यहाँ पे कपड़े धुल रहे हैं। और नाश्ते की तैयारी भी कर देती हूँ। तो नाश्ते में आज भी ये बनेगा करेला, करेला ही बनाऊंगी, उसी तरीके से बनाऊंगी जैसे बनाए थे अभी कुछ दिन पहले। तो ये जो करेले हैं ये हमारे ऊपर क्यारी के करेले हैं, तो ये मैं उसी तरीके से बनाऊंगी। इसमें ना प्याज डलेगा, ना लहसुन डलेगा, ना टमाटर डलेगा। तो मैंने तो खाए नहीं थे, मेरे तो फास्ट चल रहे हैं आजकल, तो ये कहते हैं कि बहुत अच्छे हो रहे करेले। तो मैं फटाफट से जो है उधर कपड़े धुलते रहेंगे, उधर अपना नाश्ते का काम करती हूँ, फिर झाड़ू पोछा करूंगी, तब नहाऊंगी, उसके बाद में पूजा करूंगी। तो मैं करती हूँ अपना काम शुरू। सब्जी मैंने छोंक दी है और कपड़े भी उधर धुल रहे हैं। तो अब मैं अपना सफाई का काम निपटा लेती हूँ। तो पहले जो है मैं बिस्तर झाड़ लेती हूँ तौलिए से या किसी भी कपड़े से, क्योंकि बच्चे बार बार ऊपर चढ़ते हैं तो थोड़ी बहुत गंदगी हो ही जाती है। और अब मैं ये सोफे के कवर सही करूँगी और इनको भी झाड़ लूँगी। और आजकल मेरे पूरे व्रत चल रहे हैं, तो मैं पहले जो है सफाई करती हूँ, उसके बाद में मैं नहा धो के तब पूजा करती हूँ, वरना और दिन तो पहले सबसे पहले नाश्ता ही बनता था और साफ सफाई मैं बाद में करती थी। तो आजकल रूटीन चेंज है, जब तक व्रत हैं। तो अंदर के कमरों में मैंने झाड़ू लगा लिया है और अब मैं बाहर के कमरे में लगा लेती हूँ झाड़ू, क्योंकि और दिन तो सबसे पहले नाश्ता ही बनाना होता है, फिर बाद में नहाती हूँ मैं पसीना वगैरह आ जाता है, तो साफ सफाई का काम जो है मैं फिर बाद में करती हूँ मेरे को, क्योंकि गर्मी भी बहुत ज़्यादा लगती है और पसीना भी बहुत आता है। तो आजकल रूटीन चेंज है और व्रत के बाद फिर वही रूटीन हो जाएगा अपना।
तो ये राधे है, राधे की भी जो है देखभाल करनी होती है राधे की। और आजकल मेरा गला भी बैठा हुआ है क्योंकि kirtan रोज के ही kirtan हो रहे हैं, तो bhajan वगैरह भी मैं गा ही लेती हूँ मतलब। तो झाड़ू मैंने लगा दी है सारे कमरों में और अब मैं पोछा लगा लेती हूँ। अंदर की वीडियो मैं इसलिए नहीं बनाती क्योंकि सामान वगैरह ज़्यादा रखा रहता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा। तो पोछा वोछा लगा के जो है मैं नहा गई हूँ और अब मैं अपनी पूजा कर लेती हूँ सुबह की। और पूजा करने के बाद में मैं नाश्ता बनाऊंगी, नाश्ता तैयार करूंगी। तो पहले जो है मैंने सुबह करेला बना लिया था, तो करेला तो कम था। फिर मैं आजकल मेरी भाभी गांव जा रखी है, तो फिर भाई आया हुआ था, तो फिर मैंने दाल भी बनाई क्योंकि करेला कम था। और अब मैं बना देती हूँ फटाफट से रोटियाँ, और साथ में मतलब चाय, मैंने चाय बना चुकी हूँ मैं, और दाल हो जाएगी और करेला हो जाएगा। तो दाल भी मेरी बन छौंक दी मैंने जीरे से और हींग से, और करेला भी बन गया है। तो मैं नाश्ता दे देती हूँ और उसके बाद मेरे जो है सिर्फ बर्तन का काम रह जाएगा, तो फिर काम ख़त्म ही है लगभग। ये लोग खाना खा रहे हैं यहाँ पे बैठ के, और आज संडे का दिन है, बच्चों की भी छुट्टी है। बर्तन भी धो लिए मैंने और किचन साफ हो चुकी है।
शिफ्टिंग वीटिंग से है ना, मतलब उसे कुछ नहीं आता, बेसिक नहीं आती ढंग से, है ना, गाँव के बंदे होते हैं वैसे ही, ऐसे कुछ सीख ली होगी।
और अभी थोड़े से कपड़े रह गए हैं
और अब
और बाकी कपड़े मैंने सब सुखा दिए हैं। चादर जो मैंने उस दिन की थी वो भी धो दी आज। और धूप जो है बहुत ही ज़्यादा तेज हो रही है, बहुत तेज हो रही है। पसीना पसीना आ गया जो है, बहुत तेज धूप है। और मैंने चाय वगैरह भी पी ली थी और थोड़े से कपड़े रह गए मेरे, वो भी मैं धो देती हूँ। और भाई तो चला गया है खाना खा के। और पहले मैंने सिर्फ करेला बनाया था, फिर बाद में फ़ोन आया तो फिर मैंने दाल उसी टाइम बनाई।
बंदे में मतलब मिल गई ग्राफिक डिजाइनिंग के बेसिस पे, जिसका कोई सोर्स ही नहीं था यहाँ पे, पूरा नया बंदा आया है शहर में, वो बिना किसी बेस के साथ।
और थोड़े से कपड़े रह गए हैं वो भी डाल दूंगी। पसीना पसीना हो रखा है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है।
स्कोप तो मतलब ठीक है ये भी।
शुभ संध्या बोलो
शुभ संध्या।
ऐसे।
देखो पहले पापा ने मेरे पैसे नहीं ले लिए थे, हैं? पापा ने मेरे पैसे लिए थे, तो फिर मैंने वापस से पैसे जमा, मेरे पास 1200 रुपए थे, पापा ने सारे ले लिए। अब मैंने वापस से जमा करे हैं, अब हो गए मेरे कुछ 200 कुछ हो गए, 250 कुछ हो गए।
फिलहाल पन्नी में रख ले तब धो लूंगी।
हाँ ओके। पहले इसके अंदर रख रहा था मैं, लेकिन इसके अंदर फट जाएंगे, इसके अंदर रख के।
ये दूँ डब्बा दूँ, इसमें रखेंगे, इसमें आ जाएंगे डब्बे में फिलहाल।
ये दूंगी, एक ये भी है।
ये वाला डब्बा
हाँ, तुझे खोलना सीखना पड़ेगा इसको। इसको ऐसे खोलते थे यहाँ पे, हाँ ऐसे। बता, अच्छे सही है? हाँ
ये सही है ना?
हाँ।
अच्छे से आ रहे हैं।
शुभ संध्या दोस्तों, 5:20 हो रहे हैं और मैं बना रही हूँ शाम की चाय। उल्टा काम ना कर, पहले दूध। चाय में मैंने जो है काली मिर्च डाल रखी है और दालचीनी डाल रखी है और अब मैं डाल रही हूँ इसमें चाय पत्ती, क्योंकि अदरक खत्म हो रखा है। आज लेके आऊंगी जब सब्जी लेने जाऊंगी। बढ़िया चाय बनाने के लिए इसको थोड़ा कम आंच पे थोड़ा सा उबालेंगे, कम आंच पे थोड़ी देर उबलने के लिए छोड़ देते हैं।
एक काम कर,
चाय बनके तैयार है।
फ्रीज, उस फ्रीज में जो है ना जहाँ बर्फ जमती ना, उसके नीचे वाला जो खुलता है, उसमें मैंने नमकीन का पैकेट रखा लिया।
5:30 हो रहे हैं, पीते हैं हम शाम की चाय। और ये शाम का बाहर
खोल खोला ही होगा।
राधे भी आ रहा है नीचे।
नहीं खोल रहा खाना, खोल दिया।
क्या हुआ राधे, क्या सोच रहे हो तुम? चाय पीने के बाद जो है मैं सब्जी लेने गई थी और ये सेब लेके आई हूँ।
देखता रही हो
और आज बनेगा ये पनीर और ये बने मटर पनीर बनेगा आज।
कि रात ही कॉरिडोर स्टे कर लेते हैं और थोड़ा खाना वाना वहां से मतलब एनिमल वैनिमल मार के और घर ले के बनाते हैं, क्योंकि ये बेस्ट है ये भाई
और बच्चों के लिए बनेगी मैक्रोनी वाइट वाली। तो मैं बना लेती हूँ अपना रात का खाना फटाफट से।
मेरे हिसाब से। अभी क्योंकि यहाँ ना चारों तरफ पानी है ना, और पानी में वो आते नहीं है, मतलब स्पॉन नहीं होते वो पानी के अंदर बैक्टीरिया।
और ये मेरे अभी चाय पानी के बर्तन भी पड़े हुए हैं, तो बनाती हूँ मैं। तो मैंने ये तो बिना लहसुन प्याज के बनेगा खाना, तो इसमें मैंने जो है टमाटर और अदरक डाला हुआ है और हरी मिर्च लाती हूँ फ्रिज से, हरी मिर्च डालनी है इसमें।
भाई ये वाली थिंकिंग पूरी तरीके से रॉन्ग हमारी है, क्योंकि कुछ देर बाद हमें उसका सामना करना पड़ जाता है, जिससे कि भाई हम बहुत देर से बच नहीं
और राधे यहाँ से देखता रहता है मम्मा को कि मम्मा क्या बना रही है आज।
चल सुन, मेरे पास एक आइडिया है, मतलब मेरे को थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ेगा।
कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाला है और ये हमारी छोटी सी लोहे की कढ़ाई है, इसमें मैं बना रही हूँ। और साइड में मैंने दूध भी रख दिया है उबलने के लिए।
और आजकल जो है खाना बिना लहसुन प्याज के बन रहा है जो है। तो मैंने इसमें डाला जीरा और डाली है हींग, और इसके बाद में मैं डालूंगी टमाटर और हरी मिर्च का, और उसमें मैंने अदरक भी डाला है। और टमाटर जो है फिर से महंगे हो गए हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में टमाटर डालने ही पड़ते हैं, बाकी सब्जी तो मैं बना देती हूँ बिना टमाटर के। तो मसाला मैंने थोड़ी देर ये टमाटर को भूना, उसके बाद में मैं इसमें मसाले डाल रही हूँ, धनिया, लाल मिर्च, नमक और हल्दी। और फिर मैंने अच्छे से भून लिया मसाले को भी। और उसके बाद में मैं डालूंगी इसमें पनीर और मटर। और उसके बाद में मैं ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल दूंगी जितना पानी डालना है। और साथ में मैंने बनाए हैं थोड़े से चावल, और बच्चों के लिए तो बच्चे वाइट माइक्रोनी बनाई है, सैटरडे संडे वो बोलते हैं कुछ स्पेशल बनाओ, तो वाइट माइक्रोनी बच्चों के लिए बनी है। और बाकी पनीर और मटर बना है, रोटी और चावल साथ में। और बच्चों का खाना भी जो है बन चुका है, वाइट पास्ता बनाया था। तो अब मैं इसको जो है उबलने के लिए रख देती हूँ। और ये पनीर की सब्जी बनके तैयार है। और ये मैं बर्तन धो देती हूँ तब तक। और वाइट पास्ता भी बनके तैयार है और रोटी सब्जी चावल बनके तैयार है। तो इस ब्लॉग का एंड मैं यहीं पे कर देती हूँ। सबको जय माता दी, और फिर मैं मिलती हूँ आपसे न्यू ब्लॉग में।